आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार और आशा करता हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे सेफ होंगे। देखिए ये जो समय है, ठीक है, आ, आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, अपने आप को बचा के रखना है और पढ़ते रहना है, ठीक है। आप ऐसे भी अगर एक स्टूडेंट हो तो आपको ऐसे भी आइसोलेटेड रहना है, ठीक है, और आपको अपना मैक्सिमम टाइम जो है अपनी किताब के साथ देना है। इससे आप दो चीज़ रहेगा, आपका एग्जाम क्लियर होगा, प्लस आप कोविड से भी दूर रहोगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। तो DAY 13 है और जैसा कि हम बताते हैं फोकस एंड कंसिस्टेंसी हम लोग मेंटेन रखेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। आज आपको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। देखिए आज हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री में एंटर कर रहे हैं। अगेन वीडियो हम देंगे आपको, पीडीएफ भी देंगे आपको, आपको शांतिपूर्वक घर में रह के सिर्फ पढ़ना है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर, और देखो हम मेहनत कर रहे हैं आपके लिए। कल रेगुलरली एक घंटा से ज़्यादा हम आपके लिए वन लाइनर रेगुलरली हमने बोला है आपके लिए, ठीक है, पूरा एक घंटा, और आपके लिए वन लाइनर हमने आपको मॉडर्न हिस्ट्री पूरा फिनिश किया था, उसकी भी बात करेंगे। पर सबसे पहले हम लोग टॉपिक वाइज स्टार्ट कर लेते हैं कि आज आपको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है, ताकि आज आपका पूरा का पूरा दिन क्या हो, फ्रूटफुल हो आपके लिए। चलिए तो सबसे पहले अगर हम लोग हिस्ट्री का बात करते हैं, हिस्ट्री में आज आपको क्या, जैसे कि हमने बोला आज आपको मॉडर्न हिस्ट्री स्टार्ट करना है, ठीक है। तो मॉडर्न हिस्ट्री में, और आज थर्सडे है, ठीक है, तो तीन दिन आप अब जो होगा आपका, ठीक है, क्योंकि अब डेफिनेटली कि एग्जाम के लिए आपको एटलीस्ट मुझे जहां तक लगता है, ठीक है, सिक्सटी प्लस डेज मान लो, ठीक है, आपके हाथ में दो से तीन महीना अब आपके हाथ में है, ठीक है। तो और बेहतरीन तरीके से चीज़ें आपको करनी है। चार दिन हम आपको फुल पैक्ड एकदम पावरफुल क्लास लेंगे, ठीक है, और लास्ट की तीन दिन उनको रिवीजन करना है, प्लस उनके टॉपिक पे आपको क्वेश्चंस लगाने। एक चीज़ आप समझ लो कि इस बार जो कटअप जाएगा वो सबसे हाईएस्ट कटअप होगा अभी तक जितना भी कटअप हुआ है, ठीक है। ऐसे भी इंक्रीज तो हो गए बट अच्छे लेवल पे इंक्रीज होगा, तो अपने आप को उस लेवल पे प्रिपेयर कर लो, ठीक है। और गर्ल्स, मैं फिर से बता रहा हूँ, गर्ल्स जो सोच रही है कि जिनका बहुत कम में हो जाएगा, इस बार गर्ल्स का भी, ठीक है, कटअप हाई जाएगा, वो भी आप याद रखिएगा। चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं, जैसे आपने औरंगजेब पढ़ा, ठीक है, तो लेटर मुगल, लेटर मुगल उत्तर मुगल काल में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उत्तर मुगल काल में जो जितने भी औरंगजेब के बाद जितने भी मुगल शासक आए थे, कमजोर शासक आए थे, जिसमें आप पढ़ोगे, ठीक है, मुअज्जम जिसको हम लोग बहादुर शाह जफर, ठीक है, प्रथम, ठीक है, से लेके बहादुर बहादुर शाह जफर द्वितीय जो लास्ट वाला था वहां तक आप पढ़ोगे। बहुत सारे आप पढ़ोगे, फर्रुख सियार पढ़ोगे, मोहम्मद से रंगीला पढ़ोगे, ठीक है, अकबर द्वितीय पढ़ोगे, ये सब जो है, ठीक है, जो लोग छोड़ देते हैं उसके लिए आपको बेहतरीन आपको मैं वीडियो प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। क्या होगा, पहले आपको लेटर मुगल, जिसको हम लोग उत्तर मुगल काल बोलते हैं, लेटर मुगल पर हो गया, जिसमें आप आपको वीडियो प्लस पीडीएफ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद, ठीक है, उसके बाद क्या है सर, तो आपको यूरोपियन कंपनी आज आपको स्टार्ट करना है। यूरोपियन कंपनी, ठीक है, जितने भी यूरोपियन कंपनी आए थे, पुर्तगाल से लेके, ठीक है, डच से लेके, इंग्लिश से लेके, डेनिश से लेके, जितने लोग भी आए थे, जो जो जहां जहां अपना फैक्ट्री लगाया, जितने भी पॉइंट्स बन सकते हैं वो सब आज आप पढ़ने वाले हो। तो यूरोपियन कंपनी, तो आज थोड़ा आपको अच्छा पैक मिल रहा है पूरा ये हिस्ट्री में, तो आपको अच्छे से करना है, ठीक है। यूरोपियन कंपनी, इसके भी अगर आपको वीडियो प्लस पीडीएफ ये सबको मेरे द्वारा आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें आपको एनसीईआरटी सार से बस आपको जैसे मॉडर्न हिस्ट्री खोलोगे तो पहले पेज में यूरोपियन कंपनी दिया हुआ है, तो बस आप उतना आज एनसीईआरटी सार से कर लेना। ये more than more than enough है आपका आज के लिए हिस्ट्री के लिए, ठीक है। तो उत्तर मुगल काल करोगे, वीडियो प्लस पीडीएफ से हम देंगे, फिर से यूरोपियन कंपनी करोगे, वीडियो प्लस पीडीएफ हम देंगे, और एनसीईआरटी सार से, ठीक है, पूरा का पूरा जो यूरोपियन कंपनी उत्तर मुगल काल उसमें नहीं दिया हुआ है, बट उत्तर मुगल काल one of the most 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 important topic है, ठीक है। तो यूरोपियन कंपनी एनसीईआरटी सार से भी कर लेना। उसके बाद हम लोग आते हैं ज्योग्राफी में, ठीक है। ज्योग्राफी में जिस तरीके से दे रहा हूँ, प्लीज वीडियोस भी मैं दे रहा हूँ, फिर से कुछ पेजेस भी दे रहा हूँ। और अब जो मैं स्टार्ट करूंगा, ठीक है, वर्ल्ड ज्योग्राफी, ठीक है, मतलब वर्ल्ड ज्योग्राफी से जो आपके स्पीडी के जो नए नया बुक है अपडेटेड होके, अब मैं उसको आपको करवाने वाला हूँ, ठीक है। बट उससे पहले जो हमारा जैसा चलता है टॉपिक वाइज भी हम लोग कवर करते हैं। तो आज आप टॉपिक में क्या करने वाले हो, ठीक है, तो आज आप करोगे एग्रीकल्चर, कृषि आप करने वाले हो, जैसे कि रबी क्रॉप, खरीफ क्रॉप कब बोया जाता है, कब काटा जाता है, कितने तरीके का फार्मिंग होता है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग क्या है, ये सब आज आप पढ़ने वाले हो, ठीक है। क्या पढ़ने वाले हो, पूरा फार्मिंग के बारे में, मतलब एग्रीकल्चर के बारे में आज आप पूरा पढ़ोगे, ठीक है। और ये कहाँ से आप स्टार्ट करोगे, पेज नंबर, ठीक है, 27 से लेके 29 तक आप पूरा का पूरा करोगे, ठीक है। कहाँ से, एनसीईआरटी सार ज्योग्राफी वाला जो पार्ट है इंडियन ज्योग्राफी, उसमें जाके 27 से 29 तक आप अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। और इसका इवेंट मैं पीडीएफ भी दे दूंगा, और जो मैंने हाईलाइट किया है ना वो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वन लाइनर एक भी नहीं आपको छोड़ना है, ठीक है, अच्छे से पढ़ना है इसको। उसके बाद हम लोग आते हैं रिसर्च सेंटर, अनुसंधान केंद्र। जैसे कि पूछ लिया जाता है कि चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ है, कॉफी अनुसंधान केंद्र कहाँ है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए मैं आपको ट्रिक वाला वीडियो दूंगा, जो आप ट्रिक से करोगे जितना के जितना अनुसंधान केंद्र है, ठीक है, मतलब रिसर्च सेंटर वाला। तो ये आज आप करोगे ज्योग्राफी में। ज्योग्राफी में आज क्या करोगे आप, तो आज आप करोगे कृषि, और ये ट्रिक वाला जो भी वीडियो दूंगा देगा, और हिस्ट्री वाला आप ये करोगे, ठीक है। साइंस में आज मैं देखो बायोलॉजी में मैंने आपको काफी पढ़ाया है, ठीक है। अब मैं केमिस्ट्री का कुछ एनसीईआरटी सार में जो केमिस्ट्री का बहुत ही अच्छा कलेक्शन दिया हुआ है, बट हम आपको पेजेस दे रहे हैं, बट इसका मैं वीडियोस आपके लिए बनाऊंगा, ठीक है। अब वो क्यों सर, क्योंकि आपको वो चीजें वन लाइनर में दिया हुआ है, आपको समझ नहीं पाओगे, ठीक है।
कि क्या वो बोलना चाह रहे हैं। आंसर क्वेश्चंस वहीं से आपको मिलेंगे, बट उन चीज़ों को मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर दूंगा अच्छे से वीडियोस में कि इस लाइन का मतलब क्या है। और एक चीज़ जो केमिस्ट्री के वो सब हिंदी में दिए हुए हैं, कुछ कुछ वर्ड इंग्लिश में भी है, तो हमने उस केमिस्ट्री को पूरा का पूरा पार्ट को मैंने इंग्लिश में खुद आ, हिंदी को इंग्लिश में किया है, ठीक है, तो वो भी आपके लिए। तो आज जो आप करोगे केमिस्ट्री में, ठीक है, क्या पढ़ना है आपको आज केमिस्ट्री में, मेटल पढ़ोगे एंड नॉन मेटल पढ़ोगे, ठीक है। पेज नंबर आप जाके देख लेना केमिस्ट्री का एनसीईआरटी सार में, ऐसे ही शाम तक मैं इसका वीडियो भी दे दूंगा रात तक, ठीक है। तो आप डायरेक्टली वीडियो पे भी कर सकते हो, या आप चाहो तो पहले ही एक बार अपना लिए जरूर पढ़ लीजिएगा एनसीईआरटी सार से केमिस्ट्री में मेटल एंड नॉन मेटल, धातु और अधातु, ठीक है। और इसका फुल पैक वीडियो मैं बनाऊंगा जिसमें मैं आपको समझाऊंगा भी। तो केमिस्ट्री में बस आज आपको इतना ही करना है साइंस वाले पार्ट में, ठीक है। उसके बाद हम लोग करंट अफेयर्स पे आते हैं, ठीक है। करंट अफेयर्स में हम लोग आते हैं, जैसे कि हमने बताया था आपको, मैंने एमसीक्यू वाला दिया है मार्च का, मार्च का आपको दिया हुआ है, कंसोलिडेटेड भी दिया हुआ है। तो मार्च का आज करोगे 15 से लेके 21 तक करोगे। आज आप जो पीडीएफ दिया गया एमसीक्यू वाला, पहले एमसीक्यू करोगे, उसके डिटेल्स भी देखोगे। Again current affairs I will make you beast, ठीक है। बस अभी थोड़ा स्लो कर दिया हूं क्योंकि धीरे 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 मतलब कम कम मात्रा में आप अच्छे से पढ़ो, जितना दिया जा रहा है उसको अच्छे से पढ़ो, ठीक है, लिख लिख के पढ़ो ताकि चीजें जो है सॉलिडली आपके दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। तो करंट अफेयर्स आज क्या करोगे 15 से 21, ठीक है। और डेली जो लिखते हो वो आपको लिखना है, जैसे अप्रैल चला है तो अप्रैल का हर दिन का जो भी लिखते हो उसको नोटबुक में लिखते हुए चलना है, ठीक है, समझ में आया। और जो कल आपके लिए एक घंटा मैंने रेगुलरली बोला है, ठीक है, देखो रुक रुक के बोलना और रेगुलरली बोलना उसमें फर्क होता है। तो आपके लिए वन आवर प्लस का वीडियो पूरा का पूरा मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है, मैंने वन लाइनर करवाया जो आपका स्पीडी का जो न्यूली अपडेट वर्जन है उसमें से, तो प्लीज़ वो वाला वीडियो भी देख लेना, आज फिर से मैं उसका लिंक शेयर कर दूंगा, ठीक है, ये कर लोगे। और मैथ्स पे आते हैं, देखो कल देखो जितने लोग मैथ्स में नहीं, मैं फिर से बता देता हूँ, फाइनल सिलेक्शन आपका मैथ्स सही होगा क्योंकि मेंस में मैथ्स ही आता है, ठीक है। तो मैथ्स इसलिए हमने अभी से स्टार्ट किया, एकदम बेस्ट तरीके से आपको पढ़ाया जा रहा है, जो एग्जाम में पूछा जाएगा उससे बाहर कुछ नहीं आएगा, ठीक है, चाहे प्री हो चाहे मेंस, एक क्वेश्चन आपको वही पैटर्न पे होगा जितना पैटर्न मैं आपको करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो वन आ, ये तो हो गया आपका हिस्ट्री। तो मैथ्स में कल आपका profit and loss part two upload किया गया था, तो उसको आप रिवाइज करोगे, profit and loss one plus profit and loss two, बस आज इतना आपको रिवाइज करना है। हो सकता है मैं रात को एक Practice Set दूं, बट पहले आपका टास्क बस इतना है कि प्रॉफिट एंड लॉस वन एंड टू आप रिवाइज करोगे, ठीक है, समझ में। और रात को एक Practice Set भी आपको दिया जाएगा जो मिक्स्ड क्वेश्चंस के होते हैं। और अगेन कहीं भी समझ में नहीं आता है प्लीज आप पूछते हुए चले, बस एक दो लोग ही जो पूछ रहे हैं, पता नहीं बाकी लोग को ज़्यादा समझ में आ रहा है या कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है, तो प्लीज़ पूछना है, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चंस होंगे वो पैटर्न पे होंगे, पर वो आपको घुमा सकते हैं, पर इस लेवल से आपको कराया जा रहा है कि जितना भी टफ उन लोग पूछ ले मैथ्स में, आप सब क्वेश्चंस करके आओगे, ठीक है। तो profit and loss one and two part two दोनों आज आप रिवाइज करोगे जो आपको दिया गया है। उसके बाद हम लोग आते हैं स्पीडी का जो हम लोग सेट करते हैं मस्ट है, ठीक है। मैं फिर से कहूँगा स्पीडी का बुक आप जरूर ले लो, ठीक है। और जो बोलते हैं कि आ, सर एडुटेरिया में मेरा कम आ रहा है, साठ आ रहा है, आ रहा है, एडुटेरिया के बहुत सारे क्वेश्चंस, ठीक है, आपको डायरेक्टली स्पीडी में मिल जाएंगे। समझ में आया? जो भी बुक आपके लिए छाप रहा है समझ लेना वो मैक्सिमम क्वेश्चंस कहीं से कहीं से वो उठाया हुआ है। अगर वो कुछ नया क्वेश्चंस बनाते भी हैं तो उसमें जो फैक्ट्स होता है वो किसी ना किसी बुक में है, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको समझा दूं। उसके बाद आज को आपको स्पीडी में क्या करना है, सो स्पीडी में क्या करना है आपको, देखो स्पीडी में आपको, स्पीडी में जो है आपको क्या करना है आज आप देख लो, ठीक है। आ, जैसे कि हम लोग हर दिन एम इसमें क्या करते हैं, आपको मॉडल सेट दिया जाता है, ठीक है। मॉडल सेट में आज आपको क्या करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि हम लोग ने काफ़ी सत्तर तक हम लोग ने कंप्लीट कर लिया, यस लास्ट तक आई थिंक सेवेंटी सिक्स तक हमने कंप्लीट किया था। आज जो आपको मॉडल सेट जीएस में, ठीक है, और प्लीज़ लिखते हुए चलिएगा, मैं बार बार यही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो आज सेवेंटी वन से लेके सेवेंटी सिक्स तक देखो बहुत ही कम मॉडल सेट आपको दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो मॉडल सेट अगर आपको कम दिया जा रहा है तो आपको ये इंपॉर्टेंट है कि चीज़ों को आप एकदम बहुत ही अच्छे से करना है आपको, ठीक है। तो सेवेंटी वन से लेके आप सेवेंटी सिक्स तक करोगे आज जीएस का, जीएस वाला पार्ट में, ठीक है, जीएस का मॉडल सेट। और साइंस वाला जो आपका स्पीडी का बुक है, ठीक है, उसको आप करोगे कहाँ से, फोर्टी सिक्स से लेके फिफ्टी तक, फोर्टी सिक्स से लेके फिफ्टी तक आपका साइंस का। तो ओवर चीज़ क्लियर है सब चीज़, देखो ज़्यादा चीज़ें नहीं दी जा रही है, धीरे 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 हम चीज़ों को और इम्प्रूव करते जाएंगे। और जैसा कि हमने बताया अब चार दिन हम क्लास लेंगे और तीन दिन आपको फुल पैक्ड रिवीजन करना है, उन टॉपिकों के क्वेश्चंस आपको लगाने हैं, ठीक है। तो हिस्ट्री में लेटर मुगल आपको करना है, यूरोपियन कंपनी करना है, ज्योग्राफी में आपको एग्रीकल्चर करना है, ठीक है, कृषि करना है, केमिस्ट्री में आपको मेटल एंड नॉन मेटल करना है, करंट अफेयर्स में आज आपको, ठीक है, third week of the March करना है, वन आवर का जो मॉडर्न हिस्ट्री का फुल पैक्ड वीडियो आया वो आप आज आपको कंप्लीट करना है, मैथ्स में profit and loss one and two आपको कंप्लीट करना है, और स्पीडी में, ठीक है, seventy one to seventy six model set करना है, एंड साइंस में फोर्टी सिक्स से लेके फिफ्टी सिक्स तक करना है, ठीक है। सो आ, चालू हो जाना है। और एक चीज़ मैं बता दूं, देखो जैसा समय चल रहा है आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, आपको बस पढ़ना है और घर में रहना है, ठीक है। और बाकी बस इतना प्रे करो कि ये सब जल्दी ठीक हो जाए, ठीक है। और एग्ज़ाम आपका होगा, मैं फिर से बता रहा हूँ, बस आप वेल प्रिपेयर्ड रहो। और इस बार कटअप और हाई जाएगा तो उसके लिए भी आप वेल प्रिपेयर्ड रहो। जय हिंद।